Hello students, I welcome all of you on my YouTube channel. सबसे पहले आप सभी बच्चों को नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Happy new year to all of you. तो इस वर्ष बच्चों आपने बहुत मेहनत करके जो आपके बोर्ड के एग्जाम है उसमें आपने बहुत अच्छे मार्क्स लेके आने हैं और नए साल आते आते ही आपको एक और खुशखबरी भी मिल गई कि सीबीएसई ने जो आपके एग्जाम है उसको लेट कर दिया है। और आप सभी बच्चों को ये ऑलरेडी पता है कि आपके जो एग्जाम है अभी मई और जून के मंथ में कंप्लीट होने हैं। तो आपके पास पूरे अभी अगर हम देखें तो फोर मंथ हैं, चार महीने हैं और चार महीने बहुत ज्यादा होते हैं। अगर आप मेहनत करोगे तो आपके मार्क्स भी बहुत अच्छे आएँगे। तो बच्चों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना, सो that जो भी हम मैथ्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया करेंगे वो आपके फ्रेंड्स भी उसको देख सकें और अच्छे मार्क्स ले सकें। और आपने भी सभी बच्चों ने बेल आइकन को जरूर हिट कर लेना है, सो that जो लेटेस्ट वीडियोस होंगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वो सारी आपको मिलती रहे। तो जो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों वो आपके सामने आप देख सकते हो। इस फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, आज हम फोर क्वेश्चंस ही करेंगे, ओनली फोर क्वेश्चंस, ज्यादा नहीं करवाऊँगा, ज्यादा आपके ऊपर बोझ नहीं डालेंगे, सिर्फ आपको इन फोर क्वेश्चंस को ही करना है। और हम आगे आगे ऐसे ही four four question, five five question करके जो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको कवर कर लेंगे। ओके, तो थ्री बेल्स रिंग, क्या लिखा है, three bells ring at an interval of four minute, seven minute and fourteen minutes. Three bells हैं बच्चों, एक बेल जो है वो हर चार मिनट के बाद होती है, एक बेल है जो सात मिनट के बाद होती है और तीसरी बेल जो है वो फोर्टीन मिनट्स के बाद होती है। और सबसे पहले जब हमने देखा all three bell ring at six A M, morning जब हमने सिक्स ए एम देखा तो वो तीनों बेल जो थी वो एक साथ रिंग हुई, ठीक है। When the three bells will ring together next, अब वो तीनों बेल्स एक साथ कब वो रिंग करेंगी, ठीक है। तो आपने ये चीज ध्यान से समझनी है। तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं बच्चों, तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपने क्या करना होता है, अब जो आपके पास थ्री नंबर्स हैं, four minutes, seven minutes and fourteen minutes, आप इन तीनों का क्या निकालोगे, एलसीएम फाइंड करोगे बच्चों। एलसीएम ऑफ फोर, सेवन and fourteen. और आप सभी बच्चों को पता है कि इसका जो एलसीएम है वो कितना है, <coughs> ट्वेंटी एट है। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि after twenty eight minutes means at six twenty eight A M, छह बज के अट्ठाईस मिनट्स के ऊपर बच्चों ये तीनों बेल्स एक टाइम पे रिंग करेंगी, क्योंकि आप खुद सोच के देखो कि जो फोर है, फोर के टेबल पे भी ट्वेंटी एट आ रहा है, सेवन के टेबल पे भी ट्वेंटी एट आ रहा है और फोर्टीन के टेबल पे भी ट्वेंटी एट आ रहा है। इसका मतलब छह बज के अट्ठाईस मिनट के ऊपर ये तीनों बेल्स एक साथ रिंग करेंगी। यही हमारा क्वेश्चन था। तो जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में आए बच्चों, ऐसे बहुत टाइप के क्वेश्चंस हैं और सीबीएसई के सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए हमें ऐसे क्वेश्चंस के ऊपर फोकस करना है। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमने जनरली क्या फाइंड करना होता है, एलसीएम फाइंड करना होता है। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था, सभी बच्चों को ये समझ आ गया होगा। उसके बाद हम अभी आते हैं बच्चों सेकंड क्वेश्चन पे। ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, that is also very important type. आपको एक एपी दी है बच्चों और आपको कहा है उस एपी की नाइन्थ टर्म फाइंड करो, लेकिन ये तो हम पढ़ना भूल ही गए, फ्रॉम द एंड, लास्ट से हमने इस एपी की जो है बच्चों नाइन्थ टर्म फाइंड करनी है। अब कई बच्चे क्या करते हैं, ए लिख लेते हैं सर फाइव है, डी लिख लेते हैं सर फोर है, और ए नाइन का फॉर्मूला लगा देते हैं ए प्लस एट डी। लेकिन बच्चों इस मेथड से आप करोगे ये गलत है। तो सही मेथड कौन सा है कि इस एपी को आप लास्ट से लिखना स्टार्ट कर दो। लास्ट से मींस इस एपी को रिवर्स करके लिख दो आप। जो सबसे लास्ट टर्म थी वो सबसे पहली टर्म बन गई, और जो सबसे पहली टर्म थी वो सबसे लास्ट टर्म बन गई। अब आपका ए कितना आ गया, अब आपका ए आ गया 185, आपका डी कितना आ गया 181 माइनस 185, ये आ गया आपका माइनस फोर, <coughs> सॉरी। उसके बाद बच्चों आपने फाइंड करना है A nine, that is A plus eight D. अब आपका ए है 185 प्लस एट इंटू माइनस फोर, तो 185 माइनस थर्टी टू, तो आपका जो आंसर आ गया वो आ गया 153। सो ये भी एक टाइप है बच्चों, मैं आपको वही क्वेश्चंस करवाऊंगा जो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन है कि कभी भी आपने किसी एपी की कोई टर्म फाइंड करनी है from the last, from the end, कई, कई बार लास्ट भी लिखा होता है और कई बार लिखा होता है फ्रॉम द एंड। तो आपने कैसे फाइंड करनी है कि उस एपी को उल्टा करके लिख दो, फिर ए डी फाइंड कर लो और फिर आप जो टर्म आप फाइंड करना चाहते हो उसको कर दो। ये आपका सेकंड क्वेश्चन था। अब हम आगे बच्चों थर्ड क्वेश्चन पे आ गए। ये आपका थर्ड क्वेश्चन है। देखो तो इस क्वेश्चन में क्या है, देखो आपको पता है tangents drawn from external point on the circle are equal. तो आप सभी बच्चों को पता है कि जितना पीए है उतना ही पीबी होगा, ओके, क्योंकि आपको पता है कि आपकी बुक में एक थ्योरम है tangents drawn from external point on the circle are equal. तो पीए अगर 12 है तो पीबी भी 12 है, ठीक है बच्चों। ऐसी जो सीए है, CA and CB, sorry CQ, CA and CQ दोनों इक्वल हैं तो ये भी 3 सेंटीमीटर हो गया। ऐसे अगर क्यूडी आपका कितना है 3, तो बीडी भी कितना होगा 3, ओके। तो अगर बच्चों टोटल आपका एपी 12 है तो अगर एसी 3 है तो ये कितना हो गया आपका, ये होगा 9 सेंटीमीटर। ऐसे ही अगर आप डीपी फाइंड करोगे तो डीपी भी आपका कितना हो गया 9 सेंटीमीटर हो गया। और उन्होंने आपसे पूछा है कि पीसी प्लस पीडी कितना होगा, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 9 प्लस 9, 18 सेंटीमीटर आएगा। बच्चों मैंने ज्यादा आपको थ्योरेटिकल नहीं लिखवाया, मैंने सिर्फ आपको कंसेप्ट बताया कि ये भी एक क्वेश्चन है जो आपको सैंपल पेपर्स में मिल जाएगा।
और इसमें एक ही कंसेप्ट बार बार यूज हो रहा है, tangents drawn from external point on the circle are equal. और इसमें आपको क्या गिवन था, आपको PA एंड PB दोनों गिवन थे 12 12, ठीक है। और आपको क्या गिवन था, आपको AC is equal to CQ पता है और आपको पता है कि BD is equal to DQ, तो ये भी आपको 3 3 गिवन थे दोनों, ठीक है। और आपने PC plus PD फाइंड करना था, वो आपका आ गया 18 सेंटीमीटर। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन था। तो मैंने आपको एक हिंट दिया, कर आप खुद सकते हो थ्योरेटिकल पेपर में कैसे लिखना है वो आपको ऑलरेडी पता है। अब हम आगे क्वेश्चन नंबर 4 पे। The diameter of semi circular protractor is 14 centimetre. अब इसका मतलब क्या है कि आपके पास एक सेमी सर्कुलर प्रोट्रैक्टर है, तो इसका बड़ा सिंपल सा मीनिंग है, ये सेमी सर्कल नहीं बना वैसे, तो आप इसको ऐसे समझ लो कि ये एक सेमी सर्कुलर प्रोट्रैक्टर है जिसका जो डायमीटर है वो है 14 सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। अब आपने क्या करना है, इसका पेरीमीटर फाइंड करना है। तो पेरीमीटर क्या होगा, देखो पेरीमीटर जो होगा एक तो होगा हाफ ऑफ 2 पाई आर, क्योंकि पूरे सर्कल का जो सर्कमफ्रेंस है वो 2 पाई आर होता है, और हाफ सर्कल का कितना होगा, हाफ पाई आर, मतलब इसको काट दो तो ये आ गया only pi r plus diameter, ठीक है बच्चों। तो पाई कितना है 22/7, रेडियस आपका कितना होगा, अगर डायमीटर आपका 14 है तो रेडियस होगा 7, और डायमीटर आपको कितना दिया 14, तो 7 से 7 कैंसिल, 22 प्लस 14, तो आपका जो पेरीमीटर आ गया वो आ गया बच्चों 36 सेंटीमीटर। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि जो आपका ये सेमी सर्कल है, इस सेमी सर्कल में इसका जो पेरीमीटर होता है वो होता है पाई आर, और ये जो आपका डायमीटर है ये टोटल, तो इन सारे का सम, जो कि पेरीमीटर का मीनिंग क्या होता है, पेरीमीटर का मीनिंग होता है सम ऑफ द बाउंड्री, पूरी बाउंड्री का सम। तो इसका मतलब जो आपका पेरीमीटर है वो बच्चों आ गया 36 सेंटीमीटर आ गया। तो आज हमने 4 क्वेश्चंस किए, मैंने आपको कहा था कि मैं आपको 4 क्वेश्चंस ही करवाऊंगा, ठीक है बच्चों। तो आज आप इतना कर लो, और मैं आपको फिर से एक बार कहना चाहता हूं कि सभी बच्चों को हैप्पी न्यू ईयर अगेन, और आप सभी बच्चों ने इस साल के लिए बहुत मेहनत करनी है सो दैट आप फाइनल में बहुत अच्छे मार्क्स ले सको, क्योंकि हमारा काफी टाइम जो है वो कोरोना की वजह से खराब हो चुका है। अभी आपने वो टाइम उसको यूज करना है जो आपको अभी मिला है। Okay, thank you very much.